राजभवन परिसर में हम आपको दिखा रहे हैं सैयद शाहनवाज हुसैन जी, जो उन अपनी पत्नी के साथ यहाँ पर हैं और अभी-अभी मंत्रिपरिषद का की शपथ लेकर के आए हैं। आपने उर्दू में शपथ ली है, इसके पीछे क्या वजह है?
मेरी मादरी ज़बान है, उसी में लिए। ये उर्दू हिंदी का सवाल नहीं है। मैं घर में उर्दू बोलता हूँ, मैथिली भी बोलता हूँ, तो जिसमें कंफर्टेबल हो उसमें शपथ लिया।
अच्छा शाहनवाज जी, ये बताइए कि आप राष्ट्रीय प्रवक्ता के तौर पर अभी रहे, केंद्र में मंत्री भी रहे, अब यहाँ पर Bihar में आपको Nitish Kumar के मंत्रिमंडल में काम करने का मौका मिल रहा है, आप इसको कैसे देख रहे हैं? क्या वो ओहदा ज़्यादा बड़ा था या ये है?
देखिए, ओहदा बड़ा छोटा नहीं होता है। हम प्रधान सेवक की पार्टी के लोग हैं, ये ओहदा नहीं लेते, हम सेवा लेते हैं। तो सेवा यहाँ हो या वहाँ हो, पार्टी कहती है यहाँ सेवा करना, यहाँ करेंगे। पार्टी ने कहा चलो कश्मीर जाओ और वहाँ पे कमल खिला के दिखाओ, तो गए हिम्मत से और कमल खिला के दिखाए।
क्या उसी का इनाम मिला है?
नहीं, इनाम, इनाम तो पार्टी सेवा का अवसर देती है, जिम्मेदारी मिली है। इनाम मानिएगा तो फिर दिक्कत है, इनाम नहीं है, ये जिम्मेदारी है। और जो मेरा अनुभव है, जो मेरी जान पहचान है, मेरा स्किल है, जो मेरा परिचय है, जो मेरा Nitish Kumar जी के साथ काम करने का केंद्रीय अनुभव है, वो उनके नेतृत्व में यहाँ काम करेंगे। नरेंद्र मोदी जी के सपनों का Bihar Nitish Kumar जी के नेतृत्व में बनाएंगे कि Bihar के लोग जाके गुजरात, मुंबई, तमिलनाडु, बंगलोर सबको चमका सकते हैं, तो Bihar के लोग यहाँ क्यों नहीं काम कर सकते? तो अब मकसद यही है, नौजवानों ने बहुत उम्मीद से हमारी सरकार को Nitish Kumar जी के नेतृत्व में चुना है। तो पानी, बिजली, सड़क तो सब कर ही दिया नीतीश जी ने, अब तो क्या बचा है काम? अब है वो जो नींव बन गई है, उस नींव पर Bihar को बहुत ऊंचा ले जाना है।
शाहनवाज हुसैन के बारे में कहा जाता है कि एक मुस्लिम चेहरा है BJP के, जो कि जिसको दिखाने के लिए मुखौटे के तौर पे इस्तेमाल किया, क्या? क्योंकि जिस जो पार्टी यहाँ पर विधानसभा में किसी एक मुसलमान को टिकट नहीं देती है, वो सीधे आपको विधान परिषद के बाद मंत्री बना दे रही है।
देखिए, अ, मैं हिंदू मुस्लिम, अ, अ, परिधि में बंधने वाला व्यक्ति नहीं हूँ। मैं सत्तर फीसदी आबादी वाले किशनगंज से एक बार एनडीए का कोई उम्मीदवार जीता तो मैं ही जीता हूँ। और पचासी फीसदी जहाँ हिंदू आबादी है, जहाँ कभी बहुत बड़ा दंगा हुआ था, वहाँ पर भी मैंने हिंदू और मुसलमानों के बीच में एक अच्छा माहौल बनाया और मोहब्बत का फूल खिलाकर, कमल खिलाकर दिखाया।
BJP की सियासत को क्या कहेंगे? BJP क्या नीतीश
इसलिए हमें, हमें यहाँ, हमें यहाँ शाहनवाज हुसैन एक BJP कार्यकर्ता के तौर पर पार्टी लाई है, न कि शाहनवाज हुसैन के मजहब के आधार पर मुझे लाई है। मैं BJP का कार्यकर्ता हूँ एकदम 24 कैरेट का, कभी यही इसी पार्टी में पैदा हुआ और यही मेरी पार्टी रहने वाली है। मेरी पार्टी ने जब मुझे बहुत दिया तब भी पार्टी का बहुत काम किया। जब पिछले कई साल से मैं संसदीय राजनीति में नहीं था और पार्टी ने खुद तय किया, मैंने तो कहा भी नहीं था, पार्टी ने मुझे, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने खबर किया कि आपको MLC बनाया है, जाइए नॉमिनेशन कीजिए। पार्टी ने खबर किया आपको मंत्री लेना है, हम यहाँ आ गए।
तो क्या लगता है कि शाहनवाज हुसैन के एंट्री के साथ ही BJP में अब एक तबका जिसके खिलाफ लोग थे या जो बोलते थे, अब उनकी भी इसमें एंट्री हो गई है?
वो तो पहले पहले ही BJP सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास के रास्ते पे।
BJP में अब एंट्री हो गई।
हम तो सर्वधर्म समभाव वाली पार्टी हैं, हम तो वसुधैव कुटुम्बकम वाली पार्टी हैं, पूरे वसुधा को अपना मानते हैं। हम किसी को अपना, जो इस मुल्क से प्यार करेगा BJP उससे प्यार करेगी, यही पैमाना है।
क्या नेक्स्ट क्या कदम कहा जा रहा है कि आप डिप्टी सीएम के पद पर भी आप जा सकते हैं?
मैं एक मंत्री के तौर पर शपथ लिया है, इसी तौर पर काम करूंगा। कोई काम जो पार्टी देगी वो काम ईमानदारी से पहले भी किया है, करूंगा। ईमानदार छवि के साथ काम हरदम किया है, भारत सरकार के मंत्री के तौर पर भी, और अब तो अपने घर में काम करना है।
अब मैं बात करता हूं कि मैंने एक वीडियो देखा था जिसमें शाहनवाज हुसैन जी और आप दोनों एक साथ आप बात कर रहे थे, जिसमें उन्होंने कहा था कि बस में ये चला करते थे उस वक्त में और फिर सबसे कम उम्र वाले मंत्री बन गए और अब Bihar में आकर MLC और मंत्री बन गए। आप इसको किस तरह से देख रहे हैं?
देखिए, हर पत्नी इसे अपने जब पति की प्रोग्रेस होती है तो वो खुशी होती है। कौन सी ऐसी पत्नी होगी जो खुश नहीं होगी? तो भारत की बेटी हूँ और Bihar की बहू हूँ, तो मुझे खुशी ही होगी। और हमेशा इनसे एक वो रहेगा मेरा कि तरक्की पे काम करें, विकास पे काम करें। बेरोज़गार हैं बहुत, भारत को बहुत ज़रूरत है अभी जो सच्चे काम करने वाले हैं और निष्ठा से काम करने वाले हैं, मेहनत करने वाले हैं, ऐसे इंसान को अगर एक जगह मिलती है तो खुशी होती है।
तो आप अंकुश रखेंगे इन पर, कहीं दाएं बाएं ना जाएं?
<laughs> वो खुद ही, ये जो BJP जिस पार्टी में है ना, वो खुद ही अंकुश रखती है। <laughs> मुझे उन, उस पर विश्वास है, आ, मोदी जी पर विश्वास है, इनके जितने भी जो आ, बड़े लीडर्स हैं उन सब पे विश्वास है कि वो अपने बच्चे को बाहर कहीं जाने नहीं दे सकते। <laughs>
ये आपने देखा शाहनवाज हुसैन दंपत्ति को कि वो सीधे तौर पर ये कह रहे हैं कि पार्टी में उनका पूरा भरोसा है, पूरा विश्वास है और पार्टी के ही तहत ही, पार्टी की ही वजह से आज वो यहाँ तक पहुँचे हैं, इस मुकाम तक पहुँचे हैं। हमारे सहयोगी शैलेश के साथ प्रकाश कुमार, ABP news, पटना।
ABP news आपको रखे आगे।